केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर अपने पिता और पुर्व सीयम प्रेम कुमार धुमल के जन्म दिवस के मौके पर हमीरपुर पहुंचे पूर्व सीयम प्रेम कुमार धुमल के जन्म दिवस के मौके पर कई नेता और कारे करता उनको बधाई देने के लिए उनके घर पर पहुंचे केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर ने इस मौके पर सभी का अभार व्यक्त किया उन्होंने मौके पर पहुंची जन्ता की शिकायतें भी सुनी उन्होंने आश्वासन दिया है कि जल्दी उनकी शिकायतों का समधान किया जाएगा वही केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि पुर्व सीएम प्रेम कुमार धूमल के कार्णे काल में हिमाचल प्रदेश में कई विकास सकार दे हुए उन्होंने प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार की नीतियों पर भी सवाल उठाया और कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ने चुनाव के वक्त जनता से कई वादे किये लेकिन अब तक उन्हें पूरा नहीं किया गया है और पौन पर भी बढ़ाई देने का ताक्ता लगा हुआ है वर्शों वर्शों तक जनता की सेवा जिस तरह से धूमल्दी ने की है कारेकर्टाओं पर जनता का दिल जीता है इसलिए सदों का अशिरवा धूमल्दी के साथ रहता है और हम सब के लिए एक प्रेणा के रूप में वो है कि कोई करीब से ग्रीव व्यक्ति हो उसके काम के लिए अभी भी है तो जितनी ततपरता के साथ कदम उठाते हैं हम सब के लिए एक सीखने लाइक भी है और कहीं न कहीं जो विकास उन्होंने हमाचल प्रदेश का किया आज भी जनता के दिलों में उसी तरह से बसा हुआ है गाउं-गाउं को जोड़ना पनविजली परियोजनाय लगाना सड़कों का जाल पिचाना बारह हजार कमरे स्कूलों में बनवा देना ऐसे अनेकों काम क कि हमाचल प्रदेश की आएक को बढ़ाने का भी उस दिशा में जो कदम उठाए आज भी जनता याद करती है और इसलिए पार्टी के वरिष्ट नहताओं ने जो अशीरबात दिया है और अपनी शुप कामने भेजी उसक्लिमन का धन्यवाद करता है